जय हिंद, मैं Navin Kumar Singh, director platform education centre private limited Patna. जैसा कि पहले भी हम एक बार चर्चा किए थे कि कल यानी कि सैटरडे को जूम पर एक मीटिंग थी यूट्यूब पर एक्टिव टीचरों की। हालाँकि हम लोगों का एक व्हाट्सएप ग्रुप है, जितने भी यूट्यूब पर एक्टिव टीचर हैं जो जनरल कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी कराते हैं, खास करके रेलवे की तैयारी से जुड़े हुए शिक्षक इसमें ज़्यादा हैं और करीब 100 शिक्षक लगभग इस ग्रुप में हैं, जिसमें कि कल के मीटिंग में 18 से 20 20 के लगभग टीचर कल उपस्थित थे इस मीटिंग में। कई सारे टीचर उपस्थित नहीं हुए थे, चूँकि हम लोग का एक लिमिट है, एक सीमित संख्या में सब्सक्राइबर है, तो हमारा उम्मीद था कि अगर वैसे टीचर जिनके सब्सक्राइबर की संख्या मिलियन में है तो निश्चित रूप से वो जब वीडियो बनाते हैं तो उसका रीच ज़्यादा पहुंचता है, एक अलग इफ़ेक्ट होता है। जो हम सूचना देना चाहते हैं वो अधिक से अधिक बच्चों के बीच पहुंचती है। आ, लेकिन नहीं उपस्थित हुए, हो सकता है कि कुछ पर्सनल रीज़न हो। और आगे भी अगले सैटरडे को भी इसी तरीके से दोबारा से हम लोग ट्विटर कैंपेन के परिप्रेक्ष्य में फिर से एक बार जूम मीटिंग हम रखे हैं कि कम से कम अगले सैटरडे तक में और भी शिक्षकों को हम अधिक से अधिक शिक्षकों को इस मुहिम में जोड़ पाएँ और उनसे रिक्वेस्ट करके ही सही, लेकिन जोड़ने की कोशिश करेंगे, जिससे कि ये आपका ट्विटर कैंपेन रेलवे के लिए स्पेशली जो होने वाला है वो अधिक से अधिक सफल हो पाए। तो हमारा ये कहना है कि मुद्दे तो रेलवे में कई सारे हैं, जिसमें वरीयता क्रम में अगर मुद्दे को देखा जाए तो उसी हिसाब से प्रायोरिटी के आधार पर ट्विटर कैंपेन में क्या होना चाहिए उसको हम लोग लेते हैं। जैसे मुद्दे की बात करें तो सबसे मेन मुद्दा है कि चार साल प्लस हो चुका है, रेलवे की नई वैकेंसी नहीं आई है। दूसरा मुख्य मुद्दा है कि अभी आप देख रहे होंगे जब भी वीडियो बनाते हैं, जब भी बच्चों से बात होती है तो वेटिंग को लेकर के एक बहुत बड़ा इशू है कि वेटिंग को जो समाप्त कर दिया गया है उसका बहुत ही दुष्परिणाम भी है, इससे बहुत ज़्यादा लॉस भी होना है, ये समझने वाली बात है। रेलवे तो ये बातें समझाएंगी आपको, समझाती है कि कट ऑफ को कम कर करके हम सीट को भर लेंगे, लेकिन ऐसे आप मानिए और ऐसे समझिए आपकी, जैसे ग्रुप डी के संदर्भ में ही अगर हम बात करें तो जो स्टूडेंट ग्रुप डी के वेरिफिकेशन में नहीं गए हैं तो स्वाभाविक है कि उनका सीट जो वैकेंट रहता है कट ऑफ को डाउन करके फिर से बच्चों को बुलाई जाएगी और उस सीट को भरने का प्रयास किया जाएगा। लेकिन जो स्टूडेंट एनटीपीसी में लेवल टू में हुआ, लेवल थ्री में हुआ, लेकिन रिजल्ट रेलवे के द्वारा लेट से दी गई, तब तक में बच्चे ग्रुप डी का वेरिफिकेशन करवा चुके। तो जो बच्चे ग्रुप डी के वेरिफिकेशन करवा चुके तो उनका सीट लॉक हो गया। वो सीट अब दूसरे बच्चों को नहीं मिलना है, क्योंकि रिमाइंडर उन बच्चों को पहले जाएगा कि ज्वाइन कीजिए आप, फिर दोबारा रिमाइंडर जाएगा कि क्यों नहीं आप ज्वाइन करना चाहते हैं वगैरह वगैरह। इस प्रोसेस में विलंब हो जाएगा, कम से कम चार महीना, पाँच महीना, छः महीना बीत जाएगा, लेकिन तब तक में रेलवे का इधर का मामला समाप्त होगा। वो चूँकि वेटिंग का प्रावधान नहीं रखें तो उन बच्चों को नहीं बुलाएंगे, लेकिन ऐसे बच्चों की संख्या ग्रुप डी में 30 से 40 परसेंट तक पहुंच जाएगी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी बच्चे होंगे अभी जॉब करने का तो गवर्नमेंट जॉब की लालसा में चले जाएंगे रेलवे में, वेरिफिकेशन करवा के ज्वाइन भी कर लेंगे, लेकिन जो वर्क का नेचर है, ट्रैकमैन, गैंगमैन, बहुत अच्छा वर्क नहीं है, बहुत हार्ड वर्क है। और बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो आज तक कभी काम नहीं किए हैं, घर पे इस तरीके से रहे हैं कि उनके द्वारा हमको नहीं लगता है कि वर्क के नेचर के हिसाब से पॉसिबल हो पाएगा कि उस काम में वो टिक सकेंगे। तो ऐसे बच्चे आगे चल कर के तीन महीना, चार महीना, छः महीने में वो जॉब छोड़ देते हैं। और बहुत सारे बच्चे का जिनका ग्रुप सी में हो जाएगा या ग्रुप डी से बेहतर पोस्ट मिल जाएगा, स्वाभाविक है कि वो बच्चे भी जॉब छोड़ेंगे। तो अगर पीछे का इतिहास हम देखें तो 30 से 40 परसेंट बच्चे कम से कम ग्रुप डी में छोड़ते ही छोड़ते हैं, और एक लाख तीन हज़ार वैकेंसी है तो कम से कम 30 से चालीस हज़ार सीट वैकेंट आगे चल कर के हो जाना है। तो हमारा ये कहना है कि जो भी सीट वैकेंट होगी इन्हीं इस बार के ही बच्चों से वो सीट फुल हो जाना चाहिए था जो बच्चे इस बार एग्जाम दिए होंगे। चूँकि वेटिंग का प्रावधान जो 50 परसेंट रहता था इस बार समाप्त कर दिया गया, वन इस टू वन में इसका रिजल्ट दिया जा रहा है, तो फिर ये इन बच्चों को लाभ नहीं मिल पाएगा। जितनी भी सीटें वैकेंट रहेगी वो अगले जा कर के वैकेंसी में ऐड हो जाएगा, तो बहुत ज़्यादा लॉस यहाँ पर होना है। और यही चीज़ें एनटीपीसी में भी और आगामी जो vacancy railway loco pilot technician की आनी है, RPF JE, group D, next NTPC, जो भी वैकेंसी आएगी ये सबके लिए इम्प्लीमेंट इसी तरीके से होगा, तो आगे भी इसका लॉस आपको देखने को लगातार मिलेगा। तो इसी चीज़ को लेकर के हम लोग ज़्यादा सीरियस थे कि अगर वेटिंग का प्रावधान फिर से बहाल हो जाती, गवर्नमेंट कर देती, तो अधिक से अधिक बच्चों को इसका लाभ मिल पाता। तो कोई भी बातें हैं, अब वैकेंसी से रिलेटेड बात ही जो हम चर्चा किए हैं, तो ये जिस तरीके से गवर्नमेंट चल रही है ये तो तय है कि वैकेंसी आएगी, लेकिन अगर आप छोड़ देते हैं इस आशा में कि गवर्नमेंट वैकेंसी देगी ही देगी, और बहुत सारे शिक्षक भी हम लगातार देख रहे हैं कि इस तरह से चर्चा करते हैं कि वैकेंसी तो देना ही है, वैकेंसी तो आएगी ही आएगी, आखिर कब आएगी वैकेंसी? वैकेंसी अगर चार महीना बाद दे, पाँच महीना बाद दे, छः महीना बाद दे, तो इतना आखिर लेट क्यों? लेकिन अगर आप ट्विटर कैंपेन के माध्यम से अगर बड़े स्तर पर ये कैंपेन अगर आपका सक्सेसफुल रह जाता है, बड़े स्तर पर बच्चे इसमें अगर शामिल होते हैं, तो आपकी बातें जल्द से जल्द अमल में आ सकती है, जल्द से जल्द रेलवे इस नई वैकेंसी के बारे में विचार कर सकती है, क्योंकि एसएससी की वैकेंसी आ गई, अब रेलवे की बारी है, इस बात को मानते हैं। लेकिन कोई भी रेलवे का जो प्रोसेस होता है, जब भी वैकेंसी आनी रहती है, दो महीना तीन महीना पहले सुगबुगाहट तेज हो जाती है, जो कि अभी तत्काल उस तरीके से नहीं दिखता है। क्योंकि आप देखे होंगे कि कुछ दिनों पहले ही बच्चे जो आरटीआई मंगाए थे उसमें दिया गया था कि एक डेढ़ महीना पहले कि हर जोन से नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी वैकेंट है उसके बारे में डिटेल लिया गया है। अगर अभी डिटेल लिया गया है एक महीना पहले, तो इसके प्रोसेस में कम से कम तीन से चार महीना लगता ही लगता है, उसके बाद ही वैकेंसी आने की संभावनाएं रहती है। तो वैसे भी हम जब भी वीडियो बनाते हैं आपको बताते हैं कि जुलाई अगस्त के बाद ही वैकेंसी आने की संभावना है। लेकिन अभी से आप अगर इस तरह का कैंपेन करते हैं तो जुलाई अगस्त में आ सकती है, नहीं तो मे बी कि और ज़्यादा विलंब हो जाए, नवंबर दिसंबर या नेक्स्ट ईयर भी आपका चला जाए, इलेक्शन से पहले भी आपको वैकेंसी दे, ऐसा भी हो सकता है, इसमें कुछ भी असंभव नहीं है। इसके बाद जो एक और मुख्य मुद्दा है, एक दो मुद्दा है, जैसे एग्जाम कैलेंडर से रिलेटेड मुद्दा है कि आखिर जब एसएससी का एग्जाम कैलेंडर आ सकता है, स्टेट लेवल वैकेंसीज का एग्जाम कैलेंडर आ सकता है, तो रेलवे का यूपीएससी का एग्जाम कैलेंडर आ सकता है, तो रेलवे का एग्जाम कैलेंडर क्यों नहीं आ सकता है? अगर रेलवे का भी एग्जाम कैलेंडर दे दिया जाए तो बच्चों को एक टारगेट पहले से फिक्स होगा और ईयर बाय ईयर वो बेहतर तरीके से तैयारी कर पाएंगे और उनको एक डेट फिक्स होगा कि अमुक डेट तक में वैकेंसी आएगी और अपने क्षमता के अकॉर्डिंग वो लग पाएंगे। क्योंकि आर्थिक स्थिति सभी बच्चों की एक जैसी नहीं है आ, कि गार्जियन लगातार पैसे देंगे, पैसे खर्च करेंगे। क्योंकि आप देख रहे होंगे कि जितने भी खास करके रेलवे के बच्चे तैयारी करते हैं, मैक्सिमम साधारण परिवार के बच्चे होते हैं, निम्न मध्यम वर्गीय परिवार के बच्चे होते हैं, या वैसे परिवार के बच्चे होते हैं जिनके पिताजी मजदूरी करते हैं, बहुत जद्दोजहद से पैसा कमा करके अपने बच्चों पर खर्च करते हैं कि किसी तरीके से वो अपने जीवन को जीवन को बेहतर बना पाए और मुख्य धारा में वो आगे आ सके। क्योंकि अपना जो कष्ट गार्जियन सहे हैं वो हमारा बच्चा ना सहे, इसी उद्देश्य से कष्ट से भी जैसे भी होता है वो पूर्ति करने की कोशिश करते हैं। लेकिन कितने दिनों तक तो ऐसा कर पाएंगे, एक टारगेट तो होना ही चाहिए ना। तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा दिक्कत है। इसके बाद एग्ज़ाम कैलेंडर के बाद अगर आपको आप देखेंगे तो एज रिलैक्सेशन का भी एक बड़ा सा मुद्दा है। एज रिलैक्सेशन में है क्या कि जिस तरीके से एसएससी जीडी में अभी आप देखे होंगे तीन साल का एज का बच्चों को ग्रेस दिया गया, ये कह करके कि कोरोना के कारण से बीच में वैकेंसी नहीं आई थी, इस कारण से उनको बढ़ाया गया। तो एक आधार बनता है, अगर हम लोग भी इस डिमांड को लेकर के आगे बढ़ाते हैं तो यहाँ पर इसका लाभ उन बच्चों को अधिक से अधिक लाभ मिल पाएगा जिनका कि हाल के दिनों में एज समाप्त हो गया है और इतने दिन से लगातार वो बच्चे तैयारी किए हैं। तो सब बातें होंगी लेकिन स्टेप बाय स्टेप। तो अभी जो 18 अप्रैल को होना है आपका ट्विटर कैंपेन तो पहले तो संख्या बल टीचरों की बढ़ानी है। टीचर का संख्या बल बनाए बढ़ेंगे तो वो अधिक से अधिक वीडियो बनाएँगे तो अधिक से अधिक बच्चों तक भी रीच पहुंचेगा। इसलिए आप लोग को भी हम कहना चाहेंगे, जो भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं कि जिस भी टीचर से आप पढ़ते हो, पढ़ाई करते हो, आप उनके कमेंट बॉक्स में भी या डायरेक्ट अगर बात उनसे होती है तो उनसे भी आप रिक्वेस्ट कीजिए कि इस मुहिम का भाग बन पाएँ, इस मुहिम में शामिल हो पाएँ, जिससे कि ये मुहिम मजबूत हो पाए और आपको इसका लाभ मिल पाए। चूँकि हम लोगों का अस्तित्व आप पर ही निर्भर करता है। जब आपसे हम बने हैं, हमसे आप रिलेटेड हैं, तो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग इस तरह का होना ही चाहिए कि अधिक से अधिक लाभ बच्चों को मिल पाए और अधिक से अधिक टीचर आपके लिए मेहनत कर पाएँ। और दूसरी बात है, हम कुछ इससे हट करके ये भी करना चाहेंगे कि आप पढ़ाई लिखाई भी अपना आप कंटिन्यू रखिएगा। पढ़ाई लिखाई में कहीं भी कमी आप आपका नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कंपटीशन आप देख रहे हैं कि किस तरीके से दिन ब दिन लगातार बढ़ते जा रहा है। ग्रुप डी में आप देखेंगे एक करोड़ पंद्रह लाख बच्चे अपीयर हुए थे, मतलब फॉर्म भरे थे। एनटीपीसी में सवा करोड़ बच्चे पैंतीस हज़ार वैकेंसी के लिए फॉर्म भरे थे। तो इतने अधिक संख्या में बच्चे फॉर्म भर रहे हैं। एलपी टेक्नीशियन की वैकेंसी आनी है, कम से कम पचास लाख के लगभग बच्चे फॉर्म भरेंगे ही भरेंगे। फिर जेई की वैकेंसी है या अन्य ग्रुप डी के आने वाली वैकेंसी है, तो भीड़ में कमी नहीं रहेगी। लेकिन अगर आप ईमानदारी पूर्वक मेहनत करते हैं, अगर लगातार लगे हुए रहते हैं, तो असंभव कुछ भी नहीं है और रिजल्ट आपका होगा। हम तो यही चीज़ देखे हैं कि जो भी बच्चे ईमानदारी पूर्वक लगे हुए हैं, थोड़ा देर जरूर हुआ है, लेकिन रिजल्ट निश्चित रूप से उसका हुआ है। इसलिए अपना सेल्फ एवेल्यूशन भी आप करते रहें कि अगर इस बार एनटीपीसी में नहीं हुआ, इस बार आपका ग्रुप डी में नहीं हुआ, तो आखिर उसका वजह क्या रहा। अगर एक मार्च से नहीं हुआ, दो मार्च से नहीं हुआ, दस मार्च से नहीं हुआ है, तो कहाँ पे कमी रह गई जिसके वजह से हमारा रिजल्ट नहीं हो पाया, तो उस क्षेत्र को चिन्हित करके उस पर हम अधिक से अधिक मेहनत करने का प्रयास करेंगे। और अभी आपके पास समय पर्याप्त है, जब भी वैकेंसी आएगी उसके तीन से चार महीने के बाद एग्जाम होना है, तो इसलिए अभी जो भी चीज़ आप चाहेंगे सब कुछ संभव हो पाएगा। आ, लेकिन अगर अभी आप ध्यान नहीं देते हैं, आप वेट करते हैं कि वैकेंसी जब आ जाएगी तो उस समय हम एक्टिव होंगे, तो मेरे ख्याल से उस समय समय बहुत कम आपके पास बचेगी और उतने कम समय में कुछ भी करना निश्चित रूप से इतने, जबकि इतना ज़्यादा कंपटीशन आपका दिन ब दिन टफ होते जा रहा है, तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा प्रॉब्लम वहाँ पर हो सकता है। तो और दूसरा क्या है कि स्ट्रगल तो आपको लगातार करते रहना होगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि हम मानते हैं कि आपके साथ परेशानी है, आपका आ, क्या आपके साथ दिक्कत है, हम इस बात को समझ सकते हैं। जैसा कि हम पहले बोले कि आर्थिक स्थिति सब बच्चों की एक समान नहीं है, लेकिन अगर आपका स्ट्रॉन्ग विल है, अगर आप अपने इरादे को मजबूत रखते हैं, अगर आपको गवर्नमेंट जॉब ही चाहिए, अगर ये लालसा आप रखते हैं, तो आपका रास्ता रास्ता निकलते चला जाएगा। बहुत सारे मेरे सामने भी ऐसे बच्चे हैं कि जो कि रेगुलर ट्यूशन पढ़ा करके खुद का मेंटेनेंस करते हैं, कुछ पार्ट टाइम जॉब करके मेंटेनेंस करते हैं, कई सारे ऐसे बच्चे हैं। इसलिए इस तरह का अपना रास्ता आप खुद भी तैयार करने करने की कोशिश करेंगे तो ये चीज़ संभव है कि आपका पढ़ाई बाधित नहीं होगा। तो ये ज़्यादा लंबा वीडियो हो रहा है इसलिए इसमें हम ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन अभी ट्विटर कैंपेन से रिलेटेड हम लगातार वीडियो बनाएंगे और ट्विटर कैंपेन के उद्देश्य पर भी हम लगातार चर्चा करेंगे। तो कोशिश करना है कि अगर ये वीडियो आपको ठीक लगे तो इसमें आप कमेंट ज़रूर करिएगा अपने तरफ से कि ये ट्विटर कैंपेन होना चाहिए अथवा नहीं होना चाहिए। अपने अगर इससे अलग भी कुछ इशू है तो उस पर भी हम चर्चा करेंगे, क्योंकि रेलवे में समस्याएं बहुत है। B to C one medical वाले बच्चों का भी कुछ दिन पहले हमें इशू उठाए थे, क्योंकि उन बच्चों के साथ भी प्रॉब्लम था। तो लेकिन स्टेप बाय स्टेप इसको कवर करना है। तो चलिए इस वीडियो में हम इतना ही रखेंगे। धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक। खूब अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, खूब मन से पढ़ाई करते रहिए। धन्यवाद।